गुड इवनिंग एंड जय हिंद बच्चों। बच्चों आज हम लोग बहुपद का गुणा यानी कि मल्टीप्लिकेशन ऑफ अ पॉलिनोमियल सीखने जा रहे हैं, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन, कि आखिर इसे कैसे किया जाएगा। इसके पहले लेकिन बच्चों आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि एक मैंने बहुपद का जोड़ कैसे करें, बहुपद का घटाना कैसे करें, अगर आपने इन दोनों वीडियो को नहीं देखा है तो आपसे रिक्वेस्ट है कृपया इन दोनों वीडियो को देख लीजिएगा, क्योंकि इसके बिना आपको ये समझ में आएगा नहीं बच्चों। ठीक है, तो देखिए इसको स्टार्ट करने के पहले एक सामान्य नियम आपको बता दूं जो कि इसमें हम इस्तेमाल करेंगे घात का, एक्सपोनेंट का। अगर देखिए जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ x के घात तीन है मान लीजिए, ठीक है, x to the power three है और हमें इसे गुणा करना है x के घात दो से, यानी कि x to the power two से। तो इस इसको करने के लिए बस आपको एक सामान्य नियम याद रखना है कि x को आप ऐसे ही लिखेंगे, जो वेरिएबल है उसको ऐसे ही लिखेंगे, ऊपर की जो संख्या अगर ये देखिए दोनों समान हैं तो इसको लिख दीजिए, y रहता तब ये नियम काम नहीं करता, ये x और ये y तब नहीं काम करता बच्चों। ठीक है, अब इनके जो ऊपर घात है, जो पावर है, उसको क्या कीजिए आपस में जोड़ दीजिए, तो कितना आ गया x के घात पाँच, x के घात पाँच आ गया। तो ये देखिए इसका उत्तर आ गया। ठीक है, ये सामान्य सा नियम है और अगर इसको सब पे अगर लागू करना है तो बस इसको x से लिख लीजिए, x to x to the power m गुणे x to the power n, क्या होगा x to the power m plus n। बस ये नियम आप याद रखिएगा, जब अभी हम सवाल हल करेंगे बच्चों तो ये नियम एकदम हर एक जगह काम आने वाला है। तो आपने उम्मीद है नोट डाउन कर लिया होगा। ठीक है, अब देखिए सामान्य सा एक नियम इसमें बताना चाहेंगे कि कभी भी इस तरह के सवाल आए, जैसे आपको मान लीजिए कि गुणा करना है सिक्स एक्स वाई गुणे माइनस दो एक्स स्क्वायर वाई क्यूब, ठीक है, तो इसे हमें गुणा करना है, तो हमें करना क्या होगा इसमें ध्यान दीजिएगा, इसमें करना क्या है कि संख्याओं को गुणा कर लीजिए, पहले छः और दो को आपस में गुणा कर लीजिए, कितना आ गया छः दूनी बारह, ये सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। अब देखिए यहाँ पर x के घात कुछ दिया हुआ आपको दिख तो नहीं रहा है यहाँ पे, तो ये जान लीजिए कुछ ना दिया हो तो एक रहता है बच्चों। ठीक है, अब यहाँ देखिए x के घात एक, x के घात दो, यही वाला फॉर्मूला आप अप्लाई कीजिए। ठीक है, x के घात एक, x के घात दो, एक और दो कितना होगा तीन, तो x के घात क्या लिखेंगे तीन। वैसे ही y का यहाँ कोई घात नहीं दिया हुआ है तो क्या लिखेंगे, यहाँ वन है, वन और तीन कितना हो गया चार, तो y के घात चार। तो ये देखिए आसानी से ये उत्तर आ गया कि नहीं आ गया। कोई भी देखिए बड़ा सवाल करने के पहले कुछ हमें बेसिक्स नियम जानने होते हैं कि सवालों को कैसे हल करना है। एक देखिए सामान्य नियम है इस तरह से भी जो लेकिन आज मैं बताने वाला हूँ, और कॉलम मेथड है बेस्ट मेथड है किसी भी बहुपद के गुणा को करने के लिए, लेकिन कुछ चीज़ें जानते चलिए क्योंकि ये भी हमें जानना ज़रूरी है। जैसे मान लीजिए एक दिया हुआ है बहुपद यहाँ पर b प्लस सी, तो बच्चों देखिए जब भी ब्रैकेट खुलेगा, ध्यान दीजिए ये सभी परीक्षाओं में काम देता है, सभी परीक्षाओं में आता है। तो जब भी खुलेगा ब्रैकेट तो बच्चों जो ए है बारी बारी से सभी संख्याओं का गुणा करेगा। तो पहले हम क्या करेंगे, ब्रैकेट खोल रहे हैं, ए को हम क्या करेंगे, बी के साथ गुणा करेंगे, तो ए बी लिख लीजिए, ठीक है। जोड़ का चिन्ह है, जोड़ का लगा दीजिए, अगर घटाना का रहता तो हम घटाना का लगा देते हैं, और ए को सी से आप गुणा कर दीजिए। तो ये भी एक सामान्य नियम है, इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं, ए गुणे बी प्लस का चिन्ह और ए गुणे सी, इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं। ध्यान दीजिए कि दोनों साथ में हैं तो यहाँ पर ये गुणा भी हो रहा है, तो इसको भी इस तरह से दर्शाया जाता है। जैसे हम लिखे ना यहाँ पर देखिए एक्स वाई लिखे ना, मतलब सिक्स गुणे एक्स गुणे वाई, जो भी इसका मान आएगा आपस में तीनों का हमें क्या करना है, गुणा करना है, ठीक है। अब आइए इसको देखिए अप्लाई कैसे करना होता है। जैसे एक सवाल आपको दिखा देते हैं, टू एक्स है, ठीक है, प्लस मान लीजिए थ्री वाई है, इसको हमें गुणा करना है इससे five x minus seven y से गुणा करना है। तो हम क्या करेंगे, बारी बारी से इसको लिख लीजिए, टू एक्स कर लीजिए, ठीक है, फिर है आपका five x minus seven y bracket में लिख लीजिए, प्लस का चिन्ह है तो प्लस का लगा दीजिए थ्री वाई, फिर इसको वापस से इसको इस तरीके से लिख लीजिए। ये लेकिन लंबा मेथड है, हमें देखिए शॉर्टकट मेथड है। फिर इसको गुणा कर लेते हैं, ten x minus fourteen y plus fifteen x y minus twenty one y square. ये मैंने जोड़ का नियम बताया हुआ है, सबको एक जगह कर लेंगे और इसको हम जोड़ लेंगे, ये टेन एक्स स्क्वायर आएगा बच्चों, ठीक है। तो इस तरह से ये आपको उत्तर ही इसका आ भी गया, क्योंकि सब चीज़ें अलग अलग हैं, वेरिएबल्स अलग अलग हैं, ठीक है। जो आज का हम सवाल है हमारा, अब देखिए मैं अब उसको बताने जा रहा हूँ कि उसको हमें हल कैसे करना चाहिए। बच्चों देखिए ये सवाल आपको मैंने दिखाया हुआ है, तो इस सवाल को हल कैसे करेंगे। सबसे पहले देखिए इसको घटते हुए क्रम में आप जो भी घात दिए हुए हैं, एक्स स्क्वायर है, फिर एक्स है, फिर यहाँ पर आपका कांस्टेंट है, ठीक है, यानी कि आपकी राशि है, आपकी अचर राशि है, ठीक है। तो इसको हम क्या करेंगे कि अब देखिए आप सोचेंगे कि जो सामान्य हम गुणा करते हैं इधर से करना स्टार्ट करते हैं, फिर इससे, फिर इससे करते हैं, ठीक है। लेकिन बच्चों यहाँ ध्यान दीजिएगा, क्योंकि हमें हमेशा घटते हुए क्रम में ही लिखना है x के घात को। अगर हम इसको इससे गुणा करेंगे तो जो मैंने नियम आपको बताया हुआ है कि कैसे गुणा करना है, तो यहाँ घात क्या आएगी, ज़्यादा आएगी, तो उसी क्रम में हम घटते हुए क्रम में हम उत्तर लिख लेंगे। आप चाहें जैसे भी इसको कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर उत्तर हमें निकालना है तो सही तरीका बच्चों यही है, इससे आसानी से हम उत्तर के हल को भी देख लेंगे कि क्या ऑप्शन में ये ऑप्शन है, जो उत्तर आया उसका ऑप्शन कहाँ पर है। तो आइए इसका मैं गुणा अब आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम देखिए थ्री एक्स स्क्वायर वाले को गुणा करना सीखेंगे। पहले संख्या को गुणा कीजिए, थ्री टू जा, देखिए बारी बारी से जो हम पहला करने जा रहे हैं बच्चों वो करने जा रहे हैं हम three x three x square से गुणा, थ्री थ्री एक्स के घात दो से हम गुणा करने जा रहे हैं। तो इसका उत्तर देखिए इस लाइन में ये मैं लिखने जा रहा हूँ, ठीक है। थ्री टू जा सिक्स, अब यहाँ देखिए एक्स के घात दो, एक्स के घात दो, ठीक है, तो ये कितना हो गया दो और दो चार, एक्स के घात चार। अब देखिए यहाँ पर इससे पहले हमने इसको इससे कर दिया, अब हम इससे करेंगे, ठीक है। जोड़ का चिन्ह है, जोड़ का चिन्ह लगा दें। तीन थ्री थ्री ज़ा तीन को तीन से गुणा कीजिए नौ, एक्स के घात दो, एक्स के घात एक, ठीक है, कितना हो गया एक्स के घात तीन, माइनस के चिन्ह है, माइनस का चिन्ह लगा दीजिए। थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, एक्स है ही नहीं तो हम इसी के घात को लिख देंगे एक्स के घात दो। ये देखिए आपका तीन एक्स स्क्वायर का गुणा हो गया, जो हम यहाँ बारी बारी से अलग अलग कर रहे थे, आपके आपने ऊपर वाले सवाल में देखा होगा यहाँ अलग अलग कर रहे थे। अब यहाँ पे हम करके एक साथ इकट्ठे हम जोड़ देंगे तो तुरंत हमारा उत्तर शॉर्टकट तरीके से आ जाएगा। अब देखिए हमने माइ ये तीन एक्स से कर लिया, अब बारी है हमें गुणा करने की माइनस फाइव एक्स से, ठीक है। इसको मैं इस लाइन में लिखने जा रहा हूँ, ठीक है, आपके सामने है। अब देखिए इसको मैं गुणा करता हूँ। अब ध्यान देना ये है कि जितना घात का पावर आएगा उसके उसको उसके नीचे आपको लिखते चले जाना है, ये नियम याद रखिएगा, ठीक है। तो माइनस पाँच को हम इससे गुणा करें दो से कितना आ गया माइनस दस, ठीक है। लेकिन घात कितना आएगा, यहाँ घात एक है, यहाँ घात दो है, एक और दो कितना हो गया तीन, मतलब x के घात तीन में हमें लिखना है, चार में नहीं लिखना है, ना ही दो में लिखना है, ठीक है। तो ये दस हो गया माइनस दस एक्स के घात तीन, तो हमने इससे गुणा कर दिया। अब इससे गुणा करें, ये माइनस फाइव है, माइनस फाइव गुणे तीन कीजिए तो माइनस पंद्रह, एक्स के घात दो आएगा क्योंकि ये एक ये भी एक, ठीक है। तो ये आ गया माइनस पंद्रह एक्स के घात दो। अब यहाँ देखिए ये माइनस पाँच, ये ये है माइनस सात, क्या हो गया माइनस माइनस क्या होता है आपको पता है, माइनस को अगर माइनस से गुणा करते हैं तो क्या होता है प्लस होता है। तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, ये प्लस हो जाएगा थर्टी फाइव एक्स, ठीक है। ये आपको तीनों संख्याओं से देखिए मैंने गुणा कर दिया, इससे इससे इससे, हम इस क्रम में चल रहे हैं और गुणा कैसे किया जाता है इस क्रम में, तो क्यों करना है मैंने बता दिया आपको, ठीक है। अब देखिए प्लस चार की बारी है, चार और दो को गुणा कीजिए आठ, और x के घात दो, तो x के घात दो भाई यहाँ है तो हम इसको यहीं लिख लें, प्लस आएगा प्लस एट एक्स के घात दो, ठीक है। अब ये हम किससे गुणा कर रहे हैं, यहाँ चार से हम गुणा कर रहे हैं, ठीक है। अब ये देखिए इसको क्या करेंगे, अब थ्री एक्स से गुणा करना है चार बारी बारी से, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एक्स, तो प्लस बारह एक्स, ठीक है। अब कितनी बारी आई इसकी, ये माइनस ही आएगा, माइनस प्लस क्या होता है माइनस फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, तो माइनस अट्ठाईस। अब देखिए हमने तीनों से गुणा कर लिया, तो जैसा हम गुणा में करते हैं कि फिर संख्याओं को जोड़ते हैं, तो यहाँ हम क्या करेंगे बहुपद को जो पॉलिनोमियल है उसको हम जोड़ेंगे।
ठीक है, अब जोड़ने की बारी है, तो आइए जोड़ें इसका, देखें उत्तर क्या आता है। इसके नीचे कुछ नहीं है तो ये क्या है, six x to the power four. अब ये देखिए माइनस दस, ये प्लस नौ, तो क्या आएगा, माइनस वन आया, एक्स के घात तीन, तो एक्स के घात तीन ही लिखेंगे क्योंकि एक हमें लिखना नहीं होता है। अब देखिए यहाँ पर क्या करना है, इक्कीस और पंद्रह है, ठीक है, तो अगर हम इसको हम घटाते हैं तो पंद्रह में से आपका आठ गया सात, ठीक है, माइनस सात हो गया, तो माइनस सात और इक्कीस कितना हो गया, माइनस अट्ठाईस। जितना x के घात है उसको हम लिख दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ कितना होगा, पैंतीस और बारह कितना हो जाएगा, सैंतालीस, फोर्टी सेवन एक्स, और ये कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी एट, ठीक है। देखिए इस तरह से इस सवाल को हल करना था, बारी बारी से जैसे आप गुणा करते हैं वैसे गुणा करते चले जाइए, ठीक है। संख्याओं को लेते हुए जो चिन्ह है, चिन्ह का आपको ध्यान रखना है, minus minus plus, plus minus क्या होगा, माइनस को प्लस से गुणा करेंगे क्या होगा, माइनस होगा, जो यहाँ मैंने सात चौके अट्ठाईस में किया था तो माइनस अट्ठाईस आया है। तो नियम अगर आप फॉलो करेंगे बच्चों तो पूरे सवाल आपके सही होंगे, ठीक है। तो ये था बच्चों गुणा का वीडियो। नेक्स्ट वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है जिसमें मैं भाग बताऊंगा कि भाग आखिर कैसे करना चाहिए, ठीक है बच्चों। Thank you, thank you very much.